प्रेंज नमस्कार मैं हूँ आपका फ्रेंड कमल लंदाल और मैं आप सभी दर्शकों का वेलकम करता हूँ आप यही के अपने चैनल कमल लंदाल पर यूट्यूब फेस्बूक और आजे टीवी नेटपप पर फ्रेंज हम आपके लिए लिकर आए हैं कमल लंदाल का राश्य इस राश्य फल में बात करेंगे मेश से लेकर मीन राश्य के राश्य फल की साथ साथ आपको बताएंगे राश्य अनुसार कुछ सिंपल से उपाए राश्य अनुसार ही आपका लके नमबर और लकी कलर भी पंचांग बताएंगे दिशा शूल की जानकारी देंगे साथ भी राजशी वाले क्या करें और क्या न करें और प्रोग्राम के आखरे में आपको बताएंगे एक ऐसा स्पेशल उपाय जो आपके लाइफ की किसी खास प्रॉब्लम को चुटके में दूर कर देगा तो चलिए शुरुवात करते हैं कमल नंदलाल के राजशी फलकी शाम को पांच बचकर 28 मिनट से लेकर शाम को साथ बचकर 12 मिनट तक भदरा रहेगी सुबह 6 बचकर 34 मिनट से लेकर शाम को 6 बचकर 6 मिनट तक सरवार्त सिद्धी उग रहेगा सुबह 5 बचकर 25 मिनट से लेकर सुबह 10 बचकर 36 मिनट तक दिन का सबसे शुम मौरवत रहेग और चंद्रोदे का जो समय रहेगा वो रहेगा रात को दस बज कर तेरा मिनट तक और हमारा जो विशेश उपाई है, स्पेशल उपाई, वो भी एक दंत संकष्टी चतुर्ती से ही जुड़ावा है, जानकर ही देंगे आपको, कैसे विग्नों का विनाश होगा, उसके लिए राशी फल को आखर तक देखेगा, साथ साथ आपको ये भी पता दें कि जो दिशा शूल है, वो पश्च्चम दिशा में रहेगा, इसलिए पश्चम दिशा की ट्रेवल करना से बचें, गर यात्रा करना जुरूरी हो, तो थोड़ा सा घी खाकर याँ घी से वनीवी कोई च करेंगे, कागस पर रूली से सूरे लिखकर जेब में रखें, शुमंक तीन रहेगा, शुमंक रहेगा, पीला, दूसरी राशी व्रिश याने के टॉरस की बात करेंगे, नए काम शुरू होने में देरी होगी, कारशेतर में कड़ी मेहनत करेंगे, घरिलू जीवन सुखी र मिलेगी, आर्थ एक लेंदेन में सतर्क रहें, उपाईये करेंगे, पूजागर में लाल फल चड़ाएं, शुमंक नौ रहेगा, शुमंक रहेगा, शुमंक रहेगा, नारंगी, तीसरी राशी में तो नियानी जमनाय की बात करेंगे, खास लोगों के संपर्क से लाब होग स्वभाव में चिर्चला पन रहेगा, घरेलो कामका सफल रहेंगे, खर्चों में वरद्दी होगी, धर्म कर्वों में रुची बढ़ेगी, उपाईये करेंगे, गरीब महिला को गिहुदान करें, शुमंक रहेगा, शुमंक रहेगा, शुमंक रहेगा, शुमंक रहेगा, पांचवी रैशिस सेंग य以न लियों की बात करेंगे, व्यापार में बडे मोके मिलेंगे, कारोबारी सफलता मिलेगी, कोई खुशकाबरी मिलेगी, पढ़ाई में आ रही बात हैं दूर हो गी, कामकाच में तारिफ मिलेगी, उपाही यह करेंगी, जायफल सिर्थ से वार कर जला दें शुबंक चार रहेगा शुबरंग रहेगा नीला चटी राशिक कन्या या निवर्गों की बात करेंगे अध्यात्मों में रुजहान बढ़ेगा धनलाब के योग हैं परीजोनों का सहयोग मिलेगा नीजे संबन्नों से लाब होगा कानूनी मामलों में सफलता लगा कर दान करें, शुबंक आठ रहेगा, शुबंक रहेगा, काला, साथवी राशी तुला, यानि लिबरा की बात करेंगे, कारोबरी विस्तार के योग है, नई उजनाओं से लाब होगा, दाम पते में मधूरता आएगी, घूमने फिनने की योजना बनाएंगे, खान पान पर पूरा काबू रखेंगे, उपाईए करेंगे, हरे पत्ते पर शेहद लगा कर जल प्रभा करें, शुबंक नौ रहेगा, शुबंक रहेगा, शुबंक रहेगा, ना रंगी, आठ वी राशी वरिश्चिक यानि की स्कॉर्पियों की बात करेंगे, व्यापार में कड़ी म पर थान रखें, संतां से सुन्बाप तो होगा, वहान खरीदने का मन बनेगा, कारوبारी संबन्द अच्छ बनेगे, पिता के सेहत में सुधार आएगा, उपाईए करेंगे, च्छान उसार, खजूर खाएं, शुबंक रहेगा, शुबंक रहेगा, शुबंक रहेगा, कुम्भ यानिक एक्वेरिस की बात करेंगे कारोबार में तरक्की मिलेगी अचानक धनलाप के यूग है नई संपत्ति खरीदने की संभावनाय है धर्म कर्म के प्रतिरुजान बढ़ेगा कोई शुब समाचार की प्राप्ति भी होगी उपाई ये करें कि लाल पैन से हराम लि बात करें कि सफलता पाने के लिए सभी राशा वाले क्या करें तो देखे रूली मिले जल से सूर्य को अर्ग दें कुबिर पर लाल फूल चड़ाएं गोरी और गनपति की पूजा करके उनपर लाल चंदन चड़ाएं तर्बूज का सेवन करना शुब रहेगा तामबा गिह वहुं मसाले दवाई खरीदना शुब रहेगा, साल का पेड़ लगाना शुब रहेगा, लाल शीट के कपड़े पहनना शुब रहेगा, इशान दिशा की यातरा शुब रहेगी, अब बात कर लेते हैं सफलता से बचने के लिए क्या न करें, तो देखें, अत्यादिक गुस् आज के special उपाय का वो special उपाय जो विगनों का विनाश करेगा खास दिन है यह जेश्ट महीने की कृष्ण पक्ष की चतुरदशी है और ऐसे में एक दंत गणपती के पूजन का विधान है तो विगनों के विनाश के लिए और अज के लिए बस इतन है और आज के लिए बस इतन है कला आप से फिर मला कात होगे इजाज़त दीजे नमस्का नमस्का नमस्षिवाई